नमस्कार, स्वागत करता हूं आपका Blog and zeal के current affairs प्रोग्राम में। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हाल फिलहाल में सुर्खियों में रहे कुछ current affairs के बारे में जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अपना एक महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं और आने वाले एग्जाम में इनसे क्वेश्चन पुट अप होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। आज का पहला क्वेश्चन है ई ट्वेंटी ईंधन। ई ट्वेंटी ईंधन हाल फिलहाल में सुर्खियों में रहा था, तो ई ट्वेंटी ईंधन क्या है, आइए हम इसके अंदर अंतर्गत देखते हैं। वाहनों में इस्तेमाल होने वाला ये एक प्रकार का ईंधन है। गैसोलीन में ट्वेंटी परसेंट एथेनॉल को मिक्स करके तैयार किया जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड को सी ओ टू से रिप्रेजेंट करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन वो प्रोडक्ट होते हैं जो हाइड्रोजन, मतलब हाइड्रोजन को एच टू से लिखते हैं और कार्बन, हाइड्रोजन और कार्बन से मिलकर बने होते हैं, जैसे methane, ethane, methane, propane, butane, इस टाइप के जितने भी हाइड्रोकार्बन होते हैं, मतलब कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बने हों, उन्हें हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। उनके उत्सर्जन में कमी आती है, है ना, उनके उत्सर्जन में कमी आएगी इसके इस्तेमाल से, इसके इस्तेमाल होने से। अब देखिए ये एथेनॉल है क्या। एथेनॉल मिक्स किया जा रहा है twenty percent, twenty percent ethanol mix किया जा रहा है, तो ये एथेनॉल है क्या। अगर एथेनॉल की बात करें हम, तो एथेनॉल कुछ नहीं, मक्का, गेहूं, आलू, मक्का, गेहूं, आलू से बना हुआ एक बाई प्रोडक्ट है। इनका एक बाई प्रोडक्ट होता है, बाई प्रोडक्ट, इसी को कहा जाता है एथेनॉल, है ना। आज की डेट में भी हम एथेनॉल मिश्रित पेट्रोल टंकी पे जाते हैं तो क्या होता है, एथेनॉल मिश्रित तेल हमें वहां आज भी मिलता है, पेट्रोल मिलता है, डीजल मिलता है। रीजन बिहाइंड परमिटेड है सिर्फ ten percent, ten percent ethanol mix करना। जब ई ट्वेंटी ईंधन फुल तरीके से एप्लीकेबल हो जाएगा तो हम ट्वेंटी परसेंट की परमिशन रहेगी हमें मिक्स करने की पेट्रोल या डीजल में, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट हम मिक्स करेंगे। अभी हाल फिलहाल में टेन परसेंट परमिटेड है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रमुख योजनाएं। जो 2020 में कुछ प्रमुख ऐसी योजनाएं थी जो एग्जामिनेशन में अपना एक महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं, तो उनमें से हम योजनाओं, कुछ योजनाओं को डिस्कस करेंगे। पहली योजना है हमारी समर्थ योजना। समर्थ योजना कहाँ की योजना है और किस लिए चलाई गई है? ये एक सेंट्रलाइज योजना है जो कपड़ा मंत्रालय द्वारा, कपड़ा मंत्रालय द्वारा चलाई गई है, ठीक है। कपड़ा मंत्रालय जिसकी स्मृति नारी, स्मृति ईरानी इसकी मंत्री हैं। कपड़ा मंत्रालय, कपड़ा मंत्रालय में क्या इसका टारगेट रखा गया है कि 10 लाख युवाओं को ट्रेंड किया जाएगा इसके अंतर्गत, 10 लाख युवाओं को स्किलफुल बनाया जाएगा इसके अंतर्गत, और 18 राज्यों में ये एप्लीकेबल हो रहा है, 18 राज्यों में एप्लीकेबल हो रहा है और लगभग तीन लाख से ज्यादा, तीन लाख से ज्यादा लोगों को इस पे ट्रेंड किया जा चुका है, है ना। तो समर्थ योजना किससे रिलेटेड है? ये कपड़ा मंत्रालय की योजना है और स्किलफुल बनाने के लिए लोगों को कार्यरत है। दूसरा, घर तक फाइबर योजना। घर तक फाइबर योजना कहाँ की है? तो इसे भी माइंड में रखें, घर तक फाइबर योजना बिहार की है। बिहार में हाल फिलहाल ही इलेक्शन हुआ है, नीतीश कुमार जी फिर से चीफ मिनिस्टर के पद पे आसीन हुए हैं। और घर तक फाइबर योजना बिहार में चलाई जा रही है। इसका मेन एम क्या है घर तक फाइबर योजना का, कि अपने सभी गांव में, बिहार जो है अपने सभी, बिहार के सभी गांवों में हाई स्पीड इंटरनेट की व्यवस्था की जाएगी। ठीक है, हाई स्पीड इंटरनेट की व्यवस्था की जाएगी हर गांव हर गली में। ठीक है, ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा है घर तक फाइबर योजना, तो इसे माइंड में रखेंगे, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, अगला देखते हैं सीएम और स्वराज योजना, सीएम सौर स्वराज योजना, सॉरी सीएम सौर सौर स्वराज योजना। सीएम का नाम आते ही ये क्लियर होता है कि ये मुख्यमंत्री द्वारा चलाई गई योजना है, किसी पर्टिकुलर राज्य के लिए है। सौर स्वराज योजना मतलब अपने राज्य में सौर पैनल लगाने से रिलेटेड है। ये यूके का यानी कि उत्तराखंड का, उत्तराखंड का प्रोजेक्ट है, योजना है। वहां के मुख्यमंत्री ने ये डिसीजन लिया है कि सोलर प्लेट बांटी जाएंगी लोगों को जो पच्चीस हजार मतलब पच्चीस किलोवाट की होंगी, पच्चीस किलोवाट तक की सोलर प्लेट लोगों को दी जाएंगी और इसके जरिए लोगों को जागरूक बनाया जाएगा सोलर एनर्जी यूज करने के लिए। अगला क्या है, सूची योजना। सूची योजना हाल फिलहाल में सुर्खियों में रही थी। सूची योजना का मेन थीम क्या है कि ये कहाँ की योजना है? सूची योजना है कर्नाटक की योजना, कर्नाटक की योजना है। इसके अंतर्गत, इस योजना के अंतर्गत क्या होता है कि बच्चियों को, गर्ल्स को सैनिटरी पैड दिए जाते हैं। और कोविड नाइन्टीन की वजह से, जो कोविड नाइन्टीन की वजह से इस बार दिक्कतें आई, उनकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा कि ये वितरित नहीं हो पाए, है ना। तो ये सुर्खियों में जरूर है। ये सूची योजना कर्नाटक में चलाई जा रही है। ऐसी कई योजनाएं अलग अलग स्टेटों में अलग अलग नाम से चलाई जा रही हैं, लेकिन पर्टिकुलरली सूची योजना कहाँ चलाई जा रही है? कर्नाटक में चलाई जा रही है। अगला है कपिला कलाम कार्यक्रम। कपिला कलाम कार्यक्रम नाम से ही थोड़ा बहुत क्लियर हो रहा होगा। कपिला कलाम हमारे पूर्व राष्ट्रपति थे एपीजे अब्दुल कलाम। एपीजे अब्दुल कलाम थे, उनकी 89वीं जयंती पर यह कार्यक्रम चलाया गया है। ये कार्यक्रम चलाया गया है शिक्षा मंत्रालय द्वारा, शिक्षा मंत्रालय द्वारा यह कार्यक्रम चलाया गया है। और मेन थीम इसका यह था कि 15 अक्टूबर से लेके 23 अक्टूबर तक बौद्धिक संपदा साक्षरता वीक चलाया गया था। बौद्धिक संपदा संपदा साक्षरता वीक चलाया गया था इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अवेयरनेस के बारे में, है ना। ये याद रखेंगे हम। देखिए, हर घर जल, हर घर जल योजना क्या है? हर घर जल योजना ये रिलेटेड है हमारी जल जीवन मिशन के से, जल जीवन मिशन से, जल जीवन मिशन से रिलेटेड है। और इसका मेन थीम क्या है? हर घर जल, हर घर में टैप वाटर पहुंचाना, हर घर में टैप वाटर पहुंचाना। जितने भी रूरल एरियाज हैं, रूरल एरियाज हैं, वहां पे हंड्रेड परसेंट टैप वाटर पहुंचाने वाला जो राज्य है वो कौन सा हुआ है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। हर घर जल योजना के तहत, जल जीवन मिशन योजना के तहत जो हर घर जल टैप वाटर पहुंचाने की बात हुई है, इसमें कौन सा राज्य अचीव कर चुका है टारगेट, तो वो है गोवा। याद रखेंगे, गोवा ने अचीव कर लिया है टारगेट, हर घर जल, गांव के हर घर में टैप वाटर पहुंचाया जा चुका है गोवा में। अगला देखते हैं, कलाम, कपिला कलाम कार्यक्रम। कपिला कलाम कार्यक्रम में ये शिक्षा मंत्रालय का एक कार्यक्रम था जो बौद्धिक संपदा साक्षरता के लिए चलाया गया था। तो इससे रिलेटेड है कि शिक्षा मंत्रालय क्या है, मानव संसाधन और विकास मंत्रालय, मानव संसाधन और विकास मंत्रालय का ही नाम बदल कर रखा गया है शिक्षा मंत्रालय। इसी का नाम जो है बदल कर रखा गया है शिक्षा मंत्रालय। ठीक है, शिक्षा मंत्रालय रखा गया है। अगर आपको बता दें तो शिक्षा मंत्रालय ने 29 जुलाई इसी साल 20 को न्यू एजुकेशन पॉलिसी लाई थी। न्यू एजुकेशन पॉलिसी, इसमें क्या था ये भी आप ध्यान, ध्यान रखिए, five plus three plus three plus four ये सिस्टम था। एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति जारी की गई है वो टेन प्लस टू सिस्टम को खत्म करके कौन सी व्यवस्था लाई गई, तो ये व्यवस्था लाई गई। ठीक है, पांच का मतलब क्या है कि up to age of three to eight, तीन से लेके आठ, मतलब पांच साल, तीन साल के बाद अगर हम एडमिशन कराते हैं प्ले स्कूल, एल के जी, यू के जी और क्लास वन, वन टू लेके, तो पाँच साल तीन से आठ तक की उम्र को फाइव दिया गया है। थ्री में आते हैं आठ से ग्यारह, प्लस थ्री में आते हैं ग्यारह से चौदह और प्लस फोर में आते हैं चौदह से अठारह। चौदह से अठारह तक की हमारी बारहवीं तक की शिक्षा, अठारह तक में बारहवीं तक की शिक्षा कंप्लीट हो, कंप्लीट हो जाती है। और आपको जानकारी के लिए बता दें कि ये जो शिक्षा मंत्रालय है, शिक्षा मंत्रालय, इसका नाम अभी चेंज करके रखा गया है मानव संसाधन विकास मंत्रालय का। आज़ादी के बाद इसका नाम मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ही था, आज़ादी के बाद चला आ रहा था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, बट 1985 में, आपको बता दें 1985 में इसका नाम बदलकर ह्यूमन रिसोर्स मिनिस्ट्री, मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय, human resource and development ministry रख दिया गया था 1985 में। ठीक है, आज़ादी के टाइम पे इसका शिक्षा मंत्रालय था, तो अभी फिर से इसका बदल के रख दिया गया है शिक्षा मंत्रालय। इसी ने नई एजुकेशन पॉलिसी लाई है इसी मंत्रालय में।
अगला देखते हैं, क्रिसमस स्टार। क्रिसमस स्टार हाल फिलहाल में सुर्खियों में रहा था, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसी कई क्वेश्चंस उठ के आते हैं जो एग्जामिनेशन में डायरेक्टली पुट अप हो जाते हैं, UPSC के एग्जाम में, UPPSC के एग्जाम में, या स्टेट, किसी भी स्टेट का पीसीएस उठा के पेपर देख लीजिए, ऐसे क्वेश्चंस जो सुर्खियों में रहते हैं साइंस एंड टेक से रिलेटेड, वो अक्सर पूछ लिए जाते हैं, तुरंत उठा के रख दिए जाते हैं। सुपर टेट को भी वीक नहीं, वीक तरीके से नहीं लेना है, सुपर टेट में भी क्वेश्चन पुट अप हो सकता है, है ना। तो क्रिसमस स्टार, क्रिसमस स्टार हाल फिलहाल में सुर्खियों में रहा है। क्रिसमस स्टार है क्या? 21 दिसंबर को देखा गया है कि 400 वर्षों बाद शनि और बृहस्पति, शनि, सैटर्न और जुपिटर, शनि और बृहस्पति एक दूसरे के काफी पास आ गए थे, काफी नजदीक आ गए थे, और इस बार इतने नजदीक आए थे कि इनके बीच की कोणीय दूरी 0.1 डिग्री ही रह गई थी। कितनी रह गई थी? 0.1 डिग्री। इस प्रकार की ग्रहों के नजदीक, ग्रहों, ग्रहों के एक दूसरे के नजदीक आने की जो खगोलीय घटना होती है उसे संयोजन कहा जाता है, संयोजन, है ना। किंतु शनि और बृहस्पति के लिए, शनि और बृहस्पति क्या है कि बड़े ग्रह हैं, शनि और बृहस्पति काफी बड़े ग्रह हैं हमारे सौरमंडल के, तो शनि और बृहस्पति के लिए इसे महासंयोजन, महासंयोजन कहा गया, या इसी को कहा जाता है महासंयोजन या क्रिसमस स्टार। ठीक है, महासंयोजन कहा जाता है या क्रिसमस स्टार कहा जाता है। ठीक है, क्रिसमस स्टार या महासंयोजन केवल शनि और बृहस्पति के केस में लिया जाए तो। और आपको एक बात बता दें कि शनि और बृहस्पति की बात अगर हम कर रहे हैं तो शनि सूर्य का चक्कर 12 साल में लगा पाता है, 12 ईयर में सूर्य का एक चक्कर लगा पाता है। वहीं बृहस्पति इतना बड़ा है कि वो 30 साल में, भाई उसका सर्किल भी काफी बड़ा है, काफी बड़ा सर्किल लेता है सूर्य के चारों ओर, तो 30 साल में एक पूरा चक्कर कर पाता है बृहस्पति, और शनि लगा पाता है 12 साल में पूरा एक चक्कर। ठीक है, 21 दिसंबर की बात की हमने, 21 दिसंबर को यह घटना हुई है, तो 21 दिसंबर को एक खास बात और होती है। 21 दिसंबर को क्या खास बात होती है कि जो नॉर्थ पोल होता है, नॉर्थ पोल यानी कि उत्तरी ध्रुव, उत्तरी ध्रुव पर सबसे छोटा दिन होता है, सबसे छोटा दिन उत्तरी ध्रुव पर होता है और सबसे बड़ी रात होती है। और वहीं साउथ पोल की बात करें तो 21 दिसंबर के दिन साउथ पोल पर सबसे छोटी रात होती है, सबसे छोटी रात होती है और सबसे बड़ा दिन होता है दक्षिणी ध्रुव पे। ठीक है, सबसे बड़ा दिन होता है। क्लियर हुई ये चीजें? आगे बढ़ते हैं। टाइम मैगजीन में ने हाल फिलहाल में अपनी लिस्ट निकाली हुई है, लिस्ट जारी की है, जिसमें 100 प्रभावशाली व्यक्तियों की सूची बनाई है उसने। तो इसमें इंडिया के कुछ व्यक्तियों का नाम है, तो ये क्वेश्चन हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हमारे यहाँ से प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का नाम रखा गया उसमें, आयुष्मान खुराना एक्टर हैं, बिल्किस बानो, बिल्किस बानो एक बुजुर्ग महिला है, काफ़ी बुजुर्ग महिला, जो शाहीन बाग में जब धरना हुआ था, शाहीन बाग में धरना हुआ था, उसमें ये कार्यरत थी, ये अपना वहाँ पे धरने के टाइम पे बैठी हुई थी, इन्होंने अग्रिम रोल निभाया था। बिल्किस बानो एक बहुत ही बुजुर्ग महिला है। ट्रंप का नाम है, सुंदर पिचाई जो गूगल के सीईओ हैं, गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई, उनका नाम है प्रोफेसर रविंद्र गुप्ता। प्रोफेसर रविंद्र गुप्ता का भी नाम लिखा लिया गया है। ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी कहाँ है? इंग्लैंड में, है ना। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी कहाँ है? इंग्लैंड में। और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी भी इंग्लैंड में है। ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज को मिला के ऑक्सब्रिज कहा जाता है। कंबाइंड रूप से इन्हें कहा, क्या कहा जाता है? ऑक्सब्रिज, ऑक्सब्रिज, ठीक है, क्लियर हुआ। Professor Ravindra Gupta, Gupta Cambridge university के प्रोफेसर हैं। ये कुछ माने जाने नाम थे जिनके बारे में हमें जानना जरूरी था। Single eye inspection, single eye inspection हाल फिलहाल में सुर्खियों में रहा है। सिंगल आई इंस्पेक्शन है क्या? सिंगल आई इंस्पेक्शन और किस राज्य में पाया गया है? सिंगल आई इंस्पेक्शन किस राज्य में पाया गया है? तो सिंगल आई इंस्पेक्शन की बात करें तो केरल में देखा गया है ये, केरल में, और केरल के कोझिकोड में, कोझिकोड में, केरल के कोझिकोड में ये देखा गया है। और ज़्यादातर ये बीमारी जो पाई गई है सिंगल आई इंस्पेक्शन वाली, ज़्यादातर बच्चों में देखने को मिली है। बच्चों में ज़्यादातर देखने को मिली है। ये एक प्रकार का बैक्टीरिया जनित, मतलब बैक्टीरिया जनित रोग है, विषाणु संक्रमित रोग, रोग है, जो डायरेक्ट आंतों पर अटैक करता है, आंतों को संक्रमित करता है। इसका रीजन है कि दूषित पानी पीने से, बच्चे अगर दूषित पानी पी लेते हैं, उसमें नहाते हैं या नहाते समय पानी मुंह में चला जाता है, और बैक्टीरिया इस प्रकार के सिंगल आई बैक्टीरिया से संक्रमित भोजन को करते हैं, तब इससे इंफेक्शन व्यक्ति के आंत में, बच्चे के आंतों में संक्रमण हो सकता है। इसके लक्षण यही है, डायरिया होता है, उल्टी, बुखार, पेट दर्द, है ना। ज्यादातर इन्फेक्शन के जो सिम्टम्स होते हैं वो यही होते हैं, डायरिया, उल्टी, बुखार। कुछ भी अनइवन होता है तो डायरिया, उल्टी, बुखार ये आना शुरू हो जाता है, है ना। तो इनसे बच के रहें। इनसे बचने का यही तरीका है कि बॉयल्ड वाटर पिएं, सब्जियां खुले में जो रखी हों उनको कोशिश करें कि सैनिटाइज करने के बाद ही उनका उपभोग करें, और खुले में रखी हुई खरीद कर चीज़ें ना खाएं। इनसे बचने का सबसे बड़ा उपाय है। आइए चलते चलते देखते हैं कि नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज के बारे में देखते हैं। नोबेल प्राइज हाल फिलहाल में 2020 में नोबेल प्राइज दिया गया है, और नोबेल प्राइज से क्वेश्चन 100% पुट ऑफ होता है। नोबेल प्राइज से क्वेश्चन 100% पुट ऑफ होते हैं। तो नोबेल प्राइज दिया गया है इस बार पांच क्षेत्र फील्ड में। शांति पुरस्कार, शांति के क्षेत्र में नोबेल प्राइज मिला है, साहित्य, भौतिकी, चिकित्सा और इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में। ये पांच फील्ड हैं जिनके, जिनमें पांच फील्ड में नोबेल प्राइज दिए गए हैं। तो सबसे पहला हम देखते हैं फिजिक्स के क्षेत्र में। फिजिक्स के क्षेत्र में दिए जाने वाले नोबेल प्राइज तीन लोगों को दिया गया है। ये उनकी तस्वीर लगी हुई है। नाम है रोजर पेनरोज, रिनहार्ड गेंजल और एंड्रिया गेज। ये तीन हैं।
रोजर पेनरोज, रोजर पेनरोज की बात करें अगर तो रोजर पेनरोज की बात करते हैं तो रोजर पेनरोज कहाँ के निवासी हैं? रोजर पेनरोज हैं यूके के निवासी, ये यूके के निवासी हैं। और रीनहार्ड गेजल, रीनहार्ड गेजल की बात करें तो ये जर्मनी के हैं, जर्मनी के। और इंडिया गेज की बात करें तो यो, ये जो है यूएसए की हैं, अमेरिका की। ठीक है, केमिस्ट्री की बात करते हैं, केमिस्ट्री में दो लोगों को नोबेल प्राइज मिला हुआ है। एक है एमनुएल चारपेंट्रियर और दूसरा जेनिफर डाडना, जेनिफर डाडना और एमुनुएल चारपेंट्रियर। क्लियर है, केमिस्ट्री के क्षेत्र में इनको मिला हुआ है। ये चारपेंट्रियर कहाँ की है? फ्रांस की, ये फ्रांस की रहने वाली है। और जेनिफर डाडना ये यूएसए की है। क्लियर है, यूएसए की रहने वाली है। अगला नोबेल प्राइज मिला है मेडिसिन के क्षेत्र में, मेडिकल के क्षेत्र में। ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है इस बार, क्योंकि इस बार मेडिकल को ज़्यादा तवज्जो दी गई है। 2020 को नर्सिंग ईयर के रूप में मनाया गया है, है ना। यूएन ने घोषित किया है नर्सिंग ईयर के रूप में 2020 को। तो नोबेल प्राइज में फिजियोलॉजी यानी मेडिसिन के क्षेत्र में किसको किसको दिया गया है? हार्वे जे एल्टर को, माइकल हॉफ्टन को और चार्ल्स एम राइस को, चार्ल्स एम राइस को। अगर बात करें तो चार्ल्स एम राइस और हार्वे जे एल्टर ये दोनों जो है रूस के हैं, है ना, ये दोनों लोग रूस के हैं। हार्वे जे अल्टर, हार्वे जे अल्टर और चार्ल्स एम राइस, ये दोनों लोग जो है यू, यूएसए के हैं, नॉट रूस, ये यूएसए के हैं, सॉरी ये यूएसए के हैं, यूएसए के, ठीक है, ये दोनों लोग यूएसए के हैं। और माइकल हाफ्टन, माइकल हाफ्टन की बात करें तो ये हैं यूके के, यूके यूनाइटेड किंगडम के, माइकल ह्यूस्टन, माइकल ह्यूस्टन कह दीजिए, माइकल हाफ्टन कह दीजिए, है ना। है, इन्होंने, इन्हें मिला किस क्षेत्र में है? इन्होंने hepatitis C, hepatitis A, hepatitis B तो हमने सुना हुआ है, इन्होंने हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज की हुई है। हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज करने के लिए उन्होंने मेडिकल के क्षेत्र में दो लोग यूएसए के हैं और एक यूनाइटेड किंगडम के हैं। साहित्य के क्षेत्र में, लिटरेचर के क्षेत्र में, लिटरेचर के क्षेत्र में दिया गया है, साहित्य के क्षेत्र में बेमिसाल काव्यात्मक आवाज के लिए दिया गया है इनको। यह है लुइस ग्लुक। लुइस ग्लुक कहाँ की रहने वाली है? लुइस ग्लुक यूएसए की रहने वाली है। ज़्यादातर नोबेल प्राइज यूएसए के लोगों ने ही लिया है, इस बार भी बाजी मारी है। तो लुइस ग्लुक यूएसए के रहने वाली हैं, साहित्य और लिटरेचर के क्षेत्र में इन्हें मिला है। अगला नोबेल प्राइज इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में मिला है। इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में दो लोगों को मिला है, पाल पिलग्राम, ये पाल पिलग्राम है, और रॉबर्ट विल्सन, पाल पिलग्राम और रॉबर्ट विल्सन, ये दोनों लोग अमेरिका के बहुत ही फेमस इकोनॉमिस्ट हैं, इकोनॉमिस्ट हैं। इन्होंने, इन्हें मिला किस चीज़ के लिए है? इन्हें मिला इस चीज़ के लिए है कि नीलामी के प्रारूप को इन्होंने नए प्रारूप का आविष्कार किया है। नीलामी का जो ऑक्शन का तरीका है उन्होंने कुछ नया ईजाद किया है और इसलिए इन्हें जो है इसके लिए नोबेल प्राइज़ मिला है। आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। बने रहिए हमारे साथ, आगे भी आपको ऐसे अपडेट्स मिलते रहेंगे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।